नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बौद्ध धर्म के बारे में। तो थोड़ा सा समझते हैं पहले, छठी शताब्दी के पूर्व जो उत्तर वैदिक काल में समाज की जटिलताएं काफ़ी अधिक बढ़ती जा रही थी, जैसे कि कर्मकांडों का महत्व बढ़ता जा रहा था और पूजा पाठ में ब्राह्मणों की उपस्थिति अनिवार्य थी। तो इस तरह की जो चीज़ें हो रही थी, इससे समाज में काफ़ी प्रभाव पड़ रहा था और समाज में जटिलता बढ़ती जा रही थी। तो ऐसे में दो नए धर्मों का उदय हुआ, जो था बौद्ध धर्म और जैन धर्म। गंगा घाटी के क्षेत्रों में बासठ संप्रदायों का उदय हुआ था, उनमें से दो प्रमुख संप्रदाय थे, वो थे बौद्ध धर्म और जैन धर्म। तो आज हम पढ़ने वाले हैं बौद्ध धर्म के बारे में। ये जो आप लोग चित्र देख रहे हैं ये गौतम बुद्ध का है और इनका जो बचपन का नाम था वो सिद्धार्थ था। तो आज हम लोग देखेंगे बौद्ध धर्म के बारे में। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे और बुद्ध का अर्थ होता है प्रकाशमान। हम लोग देखते हैं गौतम बुद्ध के जीवन परिचय के बारे में।
गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। उनका जन्म स्थान नेपाल के तराई लुम्बिनी ग्राम में हुआ था। पिता शुद्धोधन जो सांख्यों के गणराज्य के राजा थे। उनकी माता का नाम महामाया था, जो कौशल राज्य की राजकुमारी थी। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था और वे उनके पिता जो थे शाक्य गणराज्य के थे, इसी कारण उनके कुल का नाम भी शाक्य वे क्षत्रिय थे। उनका लालन पालन।
प्रजापति गौतमी ने किया, जो सिद्धार्थ की मौसी थी। अब आगे देखते हैं, उनका विवाह 16 साल की उम्र में करा दिया। आखिर सिद्धार्थ का विवाह 16 वर्ष की उम्र में इतनी जल्दी क्यों करा दिया गया, इसके पीछे कारण था। चलिए हम लोग जानते हैं इसका कारण क्या था। राजा शुद्धोधन जो सांख्य गणराज्य के राजा थे, उनके महल पर बहुत ही दिनों के बाद, बहुत वर्षों के बाद उनके महल में एक संतान की प्राप्ति हुई थी, जिसका नाम था सिद्धार्थ। और इस खुशी में राजा सांख्य गणराज्य के जो राजा शुद्धोधन ने अपने महल में कई बड़े-बड़े विद्वानों को बुलाया था। तो उन विद्वानों ने सिद्धार्थ की भविष्यवाणी की और उन्होंने राजा शुद्धोधन को बताया कि यह बालक जो है आगे चलकर चक्रवर्ती सम्राट बनेगा या फिर सन्यासी बनेगा। ऐसे में सन्यासी बनने का कारण यह है कि जब भी दुख का महसूस होगा उस बालक को, तो वह सांसारिक जीवन त्याग कर सन्यासी जीवन पर चल देगा। तो ऐसे में राजा शुद्धोधन के घर में जो खुशी थी वो अचानक से बदल गई और शुद्धोधन को लगा कि वह उसके जीवन में ऐसी कोई भी चीज़ें नहीं आनी चाहिए जो उसके दुख का कारण बने। ऐसे में राजा शुद्धोधन ने सिद्धार्थ के लिए सारी सुविधाएं एवं व्यवस्थाएं प्रदान किया, पर होनी को कौन टाल सकता है। शुद्धोधन को समय-समय पर यह महसूस होता था एवं चिंता सताती थी कि जब बालक को का महसूस होगा तो युवा सन्यासी रूप धारण कर लेगा। उनकी चिंता बढ़ती जा रही थी।
उनका एक ही संतान वो भी इतने दिन बाद प्राप्त हुआ था। उन्होंने सोचा कि सिद्धार्थ का विवाह करा दिया जाए तो वह सांसारिक जीवन में उसका मन लगा रहेगा और वह सन्यासी रूप धारण नहीं करेगा। तो ऐसे में इसी कारण 16 वर्ष की उम्र में सिद्धार्थ का विवाह करा दिया गया था और 16 वर्ष की उम्र में कोल्य गणराज्य की राजकुमारी यशोधरा से उसका विवाह करा दिया गया। कुछ वर्षों बाद उनका एक पुत्र हुआ जिसका नाम था राहुल। सिद्धार्थ ने राहुल का मतलब बताया। उन्होंने कहा, हमारे जीवन में एक और दुख जुड़ गया। राहुल को उन्होंने दुख का कारण बताया। आगे देखते हैं, उनका घोड़ा का नाम कंथक था और सारथी जो था उनका उनका नाम था चन। उनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व मल्लों की राजधानी कुशीनारा में हुआ। उन्होंने गृह त्याग उनतीस वर्ष की अवस्था में किया। प्रथम उपदेश उन्होंने सारनाथ में दिया, जिसे ऋषि पतनम भी कहा जाता है। सर्वाधिक उपदेश उन्होंने कौशल में दिया और अंतिम उपदेश उन्होंने कुशीनारा में दिया। ज्ञान प्राप्ति उन्होंने वैशाख पूर्णिमा की रात को निरंजना नदी, जिसे पुनपुन नदी भी कहा जाता है, निरंजना नदी के तट पर उन्होंने ज्ञान प्राप्ति की। ज्ञान प्राप्ति को संबोधि या बुद्ध भी कहा जाता है। उन्होंने जो उपदेश दिया वो पाली भाषा में वो उपदेश देते थे। मगध को उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र बनाया। उनके प्रमुख गुरु थे, प्रथम गुरु जो अलार कलाम। अलार कलाम से उन्होंने सांख्य दर्शन की ज्ञान प्राप्त की। आगे देखते हैं गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित कुछ प्रतीक। जन्म का है कमल व सांड, गृह त्याग घोड़ा, ज्ञान पीपल वृक्ष, निर्वाण पदचिन्ह, मृत्यु स्तूप। घटना, प्रमुख घटना से संबंधित कुछ शब्द। गृह त्याग महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है गृह त्याग को, ज्ञान प्राप्त को संबोधि या बुद्ध, प्रथम उपदेश धर्मचक्र प्रवर्तन और मृत्यु को कहा जाता है महापरिनिर्वाण। आगे देखते हैं गृह त्याग के पूर्व सिद्धार्थ के साथ क्या घटना घटी थी। एक बार राजमहल के बाहर सिद्धार्थ घूमने निकले थे, तब उन्होंने मार्ग में चार दृश्य देखा, जिसमें से सबसे पहले उन्होंने एक वृद्ध को देखा। तब उन्होंने उस वृद्ध को देखकर अपने सारथी से पूछा, महाराज ये क्या है? तो सारथी ने कहा, ये वृद्ध व्यक्ति है। तो सिद्धार्थ कहता है, क्या हम लोग भी एक दिन ऐसे ही हो जाएंगे? तो उन्होंने कहा, हाँ। कुछ दूर आगे चलकर उन्होंने एक रोगी को बीमार से तड़पते हुए देखा। तो उन्होंने कहा, महाराज क्या हम लोग भी एक दिन ऐसे हो जाएंगे? तो उन्होंने कहा, हाँ। आगे चलकर उन्होंने एक मृतक को देखा तो उन्होंने कहा, महाराज इसे कहाँ लेकर जा रहे हैं? तो सारथी ने बताया, ये मृत व्यक्ति है, इसे दफनाने के लिए ले जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा, महाराज क्या हमें भी एक दिन ऐसे ही ले जाया जाएगा? तो उन्होंने कहा, हाँ। अंत में उन्होंने कुछ दूर चलकर एक सन्यासी को देखा। तब उन्होंने पूछा, महाराज ये क्या है? तो उन्होंने बताया, सारथी ने बताया, ये सन्यासी है, संसारिक जीवन से मुक्त है, ना इसे कोई दुख है, ना ही इसे कोई सुख की चिंता है। इसका ना कोई अपना है, ना ही कोई पराया, ना मृत्यु का डर है, ना जीवन जीने का कोई चिंता है। तो ऐसे में सिद्धार्थ ने कहा, महाराज यह तो सबसे शानदार जीवन यही है। तब सिद्धार्थ ने कहा अपने सारथी से कि रथ यहीं से घुमाइए, अब हम और आगे नहीं जाएंगे। सिद्धार्थ महल पहुंचकर तब सिद्धार्थ महल पहुंचकर काफ़ी चिंतन करने लगे और एक दिन रात में जब महल में सब सो रहे थे तब उन्होंने अपने सारथी को उठाया और राजमहल छोड़कर चला गया। अनोमा नदी के तट पर पहुंचकर अपना राजसी वस्त्र को त्याग दिया और सन्यासी वस्त्र धारण कर लिया और अपने सारथी चंद को वापस जाने को कहा और सन्यासी रूप धारण कर लिया। तो दोस्तों, आज हमने गौतम बुद्ध के जीवन परिचय को देखा। कल हम लोग इसके आगे देखेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आज जो भी हमने पढ़ा वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि जो भी वीडियो मैं बनाऊँ वो आप तक सबसे पहले पहुँच सके।